नमस्कार, मैं हूं Anurradha Prasad और bharat ek soch में आपका स्वागत है। राजनीति, लोकतंत्र और चुनाव में दिलचस्पी रखने वाले ज्यादातर लोगों के जहन में एक ही सवाल घूम रहा है कि 2024 में क्या होगा, लोकसभा चुनाव में BJP को कितनी सीटें मिलेंगी। उत्तर भारत में जिस तरह की सियासी बयार दिख रही है, क्या वैसी ही हवा दक्षिण भारत में भी है? सियासत में वही नेता सफल होता है जिसे जमीन पर अपनी ताकत और कमजोरियों का सही-सही अंदाजा होता है। BJP महारथियों को भी अच्छी तरह पता है कि उत्तर भारत के राज्यों में जहां मोदी लहर बनी हुई है, वहीं दक्षिण भारत के पांच बड़े राज्यों में से कहीं भी BJP की सरकार नहीं है। BJP के बड़े नेताओं को इस बात का भरोसा है कि देश के पश्चिमी हिस्से की समुद्री हवा कमल को तो शायद सूट कर जाए, लेकिन पूर्वी हिस्से के दो बड़े राज्यों पश्चिम बंगाल और उड़ीसा में तमाम कोशिशों के बाद भी BJP को खासी कामयाबी नहीं मिल पाई है। BJP ने 2024 के लिए नारा दिया है तीसरी बार मोदी सरकार, पर क्या ये संभव है? वैसे तो राजनीति में कुछ भी असंभव नहीं है। ऐसे में आज हम समझने की कोशिश करेंगे कि एक बार फिर मोदी सरकार के सपने में कहां-कहां दिक्कतें आ सकती हैं। उत्तर भारत की तरह दक्षिण में BJP को कामयाबी क्यों नहीं मिल पाई है? कर्नाटक और Telangana के नतीजों के बाद अब हालात कितने बदले हैं? दक्षिण में BJP के विजय रथ को लगेगा ब्रेक या मिलेगी रफ्तार? bharat ek soch में आज ऐसे ही सवालों पर मंथन की कोशिश करेंगे 2024 का उत्तर दक्षिण में। राजनीति और समय दोनों अपनी रफ्तार से आगे बढ़ते रहते हैं। राजनेता और सामान्य आदमी उसी प्रवाह में अपने लिए बेहतर संभावनाएं तलाशता रहता है। बुद्धिजीवी और पॉलिटिकल पंडित नतीजों के हिसाब से तर्क गढ़ने का काम करते हैं। ऐसे में 2024 का उत्तर दक्षिण समझने के लिए दो घटनाओं का जिक्र करना जरूरी है। पहली, 3 दिसंबर 2023 को आए विधानसभा चुनाव के नतीजे, जिसमें राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में कमल खिल गया। वहीं Telangana में कांग्रेस पर लोगों ने भरोसा किया। दूसरी घटना है 22 जनवरी को अयोध्या में राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम। उत्तर भारत के राज्यों में BJP के पक्ष में सुनामी चल रही है, लेकिन समाज की नब्ज टटोलने वाले पंडितों को अच्छी तरह पता है कि राम के नाम पर राजनीति का उत्तर कांड चल रहा है। BJP भी इस चीज को समझ रही है। शायद इसी वजह से 40 लोकसभा सीटों वाले बिहार में नीतीश कुमार के साथ गलबहियां करने में BJP को 2024 की राह आसान दिखी। 80 लोकसभा सीटों वाले यूपी में BJP को कमल के पक्ष में माहौल दिख रहा है, जहां हर सीट पर त्रिकोणीय लड़ाई की स्क्रिप्ट तैयार है। सच तो यह है कि हिंदी पट्टी के राज्यों में BJP अपने चरम बिंदु पर है। ऐसे में उत्तर भारत में 2019 की तुलना में BJP के लिए सीटें बढ़ाना आसान नहीं है। लिहाजा अपने टारगेट को हासिल करने के लिए BJP को दक्षिण भारत की ओर देखना होगा। सबसे पहले बात करते हैं कर्नाटक की, जहां BJP कई बार सत्ता में रह चुकी है। फिलहाल कर्नाटक में कांग्रेस की सरकार है, लेकिन पिछले कुछ महीनों में BJP ने कर्नाटक पर खास तौर से फोकस किया। वहां की कमान प्रदेश के दिग्गज नेता बी एस येदियुरप्पा के बेटे बी वाई विजयेंद्र को सौंप दी है। पार्टी के नाराज नेताओं की घर वापसी का काम भी जारी है। ऐसे में सबसे पहले दक्षिण भारत के राजनीतिक समीकरण को समझते हैं।
लोकसभा में सीटों के लिहाज से दक्षिण भारत में सबसे बड़ा राज्य Tamil Nadu है, जहां लोकसभा में उनतालीस सीटें हैं, जहां सत्ता की धुरी डीएमके और एआईएडीएम के बीच घूमती रही है। दूसरे नंबर पर 28 सीटों के साथ कर्नाटक है, जहां सत्ता कांग्रेस और BJP के बीच आती जाती रही है, लेकिन जेडीएस भी अहम खिलाड़ी की भूमिका में है। तीसरे नंबर पर 25 सीटों के साथ आंध्र प्रदेश है, जहां सत्ता में वाईएसआर कांग्रेस है। कांग्रेस और टीडीपी दोनों अपनी राजनीतिक जमीन हासिल करने के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं। इसके बाद नंबर आता है 20 लोकसभा सीटों वाले केरल का, जहां एलडीएफ की सरकार है। सीटों के लिहाज से इसके बाद बारी आती है 17 सीटों वाले Telangana की, जहां हाल ही में हुए विधानसभा चुनाव में सत्ता बीआरएस से निकलकर कांग्रेस के हाथों में है। BJP को इस प्रदेश में बहुत संभावना दिख रही है। एक लोकसभा सीट वाली पुडुचेरी पर भी कांग्रेस और BJP दोनों की निगाहें हैं। दक्षिण भारत के पांच बड़े राज्यों में से कर्नाटक और Telangana में BJP को अपने लिए सबसे अधिक संभावना दिख रही है, लेकिन एक सच ये भी है कि अब तक BJP दक्षिण भारत में खुद को मजबूती से खड़ा नहीं कर पाई है।
BJP का ये प्रॉब्लम है कि साउथ में BJP समहाउ BJP का जो ये पॉलिटिक्स है कि वो है ना, उसकी साइकी में इतना वो नहीं हो रहे हैं, लेकिन BJP बहुत हार्डवर्क कर रहे उसी, अ, स्टेट, उसी राज्य में भी। अभी देखेंगे कैसे जितना ये कर पाएगा, लेकिन, अ, अभी लेकिन 2024 में BJP का बड़ा उम्मीद है, सारे साउथ से है।
कर्नाटक को दक्षिण में BJP का प्रवेश द्वार माना जाता है, लेकिन BJP के तमाम कोशिशों और धुआंधार प्रचार के बाद भी पिछले साल हुए कर्नाटक चुनावों में कांग्रेस ने बाजी मार ली और मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठे सिद्धारमैया। ऐसे में कांग्रेस को कर्नाटक की 28 लोकसभा सीटों में से अधिक से अधिक अपने खाते में करने की चुनौती है। कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे भी कर्नाटक से ही आते हैं। वहीं BJP के सामने कम से कम 2019 जैसा प्रदर्शन दोहराने की है। ऐसे में हनुमान जी के झंडे के नाम पर सूबे की सियासत उबल रही है। यहां कभी हिजाब, कभी हलाल, कभी बजरंग बली के नाम पर सियासी तवा गर्म करने की कोशिश होती रही है। कर्नाटक का सामाजिक समीकरण भी BJP की राजनीति को सूट करता है।
पिछले दो बार 2014 और 2019 में जिस तरह से कांग्रेस का सुपड़ा साफ हुआ था, इस बार कांग्रेस की सरकार आने के बाद कुछ हद तक लग रहा है कि कर्नाटक में जो एक कांटे की टक्कर देखी जा सकती है।
संभवतः दक्षिण भारत में कर्नाटक इकलौता ऐसा राज्य है जहां की जाति व्यवस्था में एक बड़े जातीय समूह को BJP अपने साथ जोड़ने में कामयाब रही है। यहां के प्रभावशाली लिंगायत समुदाय का BJP को समर्थन रहा है। इस वोट बैंक को BJP के साथ जोड़ने में दमदार भूमिका निभाई है बी एस येदियुरप्पा ने। अब येदियुरप्पा की उम्र इक्यासी साल हो चुकी है, शायद उनकी सेहत भी साथ नहीं दे रही। ऐसे में BJP ने येदियुरप्पा के बेटे बी वाई विजयेंद्र को प्रदेश अध्यक्ष की कुर्सी पर बिठा दिया है।
बहुत महीनों के बाद उन्होंने एक नया प्रेसिडेंट को चुना, यंग प्रेसिडेंट है बी, बी, बी येदियुरप्पा जी की बेटा विजयेंद्र की। एंड उनका जो नेतृत्व में अभी एक तो हम अभी तक देख रहे पार्टी इकट्ठा हो गया कि पार्टी में जितना भी यू नो डिफरेंसेस था नेताओं के बीच में, एक तो वो हो गया। इसकी वजह से हमको पका, पता है अभी दो जगदीश शेट्टर ने वापस आया और BJP उधर काम कर रहे कुछ और लोग जो लोग छोड़ा था असेंबली चुनाव से पहले उनको वापस लाने के लिए।
पिछले कुछ वर्षों में कर्नाटक BJP के रथ से उतरने वाले नेताओं की वापसी कराने का काम भी तूफानी रफ्तार से चल रहा है। पार्टी नेताओं के अंदरूनी मतभेदों को खत्म करने और सबको साथ लाने की दिशा में भीतरखाने काम हो रहा है। BJP रणनीतिकारों की कोशिश है कि लिंगायत के साथ साथ सूबे के दूसरे प्रभावशाली समूह वोक्कालिगा समुदाय का भी वोट जोड़ा जाए। संभवतः इसी सोच के साथ BJP ने जेडीएस के साथ हाथ मिलाया है। जेडीएस के कर्ता धर्ता एच डी देवेगौड़ा वोक्कालिगा समुदाय से आते हैं।
जेडीएस अब पूरी तरह से BJP में एक हिस्सा बन गई है और जिस तरह से उनको दो सीटें देने का आश्वासन दिया गया है, ऐसा लग रहा है कि जेडीएस के साथ जाने से जो वोक्कलिगा समाज का एक वोट बैंक है, जो दक्षिण कर्नाटक में जहाँ पे कि BJP औसतन कमज़ोर परफॉर्मेंस दिखाती आई थी, वहाँ पर भी उसको कुछ फ़ायदा ज़रूर हो सकता है।
कर्नाटक पॉलिटिक्स में BJP और जेडीएस दो ऐसी पार्टियाँ हैं जिनके अपने कोर वोटर हैं। जेडीएस के साथ वोक्कालिगा समुदाय है तो BJP के साथ लिंगायत समुदाय। पिछले साल विधानसभा चुनाव में BJP और जेडीएस दोनों को नुकसान हुआ था। अगर 2023 में BJP और जेडीएस के मिले वोट को जोड़ दिया जाए तो यह आंकड़ा 50 फ़ीसदी के निशान को पार कर जाता है, यानी कांग्रेस को मिले वोट से करीब सात फ़ीसदी ज़्यादा हो जाएगा। दूसरी ओर BJP रणनीतिकारों की सोच है कि लोकसभा चुनाव में पीएम मोदी के नाम पर वोट ऐसे ही बढ़ जाते हैं। ऐसे में pm modi और दूसरे बड़े BJP नेताओं का कर्नाटक पहुँचना लगातार जारी है। वहीं कांग्रेसी रणनीतिकारों का अनुमान है कि कर्नाटक में BJP का जंतर मंतर और दांव पेच नहीं चलेगा।
2019 में कर्नाटक की 28 लोकसभा सीटों में से BJP के खाते में 25 सीटें आई थी। इस बार हर सीट पर BJP और कांग्रेस के बीच कड़ा मुकाबला होने की संभावना है। पूर्व प्रधानमंत्री एच डी देवेगौड़ा की पार्टी जनता दल सेक्युलर भी एनडीए के जहाज पर सवार हो चुकी है। पिछले विधानसभा चुनाव में जेडीएस का प्रभाव और सिमट गया था। ऐसे में जेडीएस अब BJP के साथ गठबंधन में अपनी ताकत में इजाफे का हिसाब लगा रही है। इसी तरह Telangana में कांग्रेस के रेवंत रेड्डी विजय BJP का विजय रथ रोकने के लिए डटे हुए हैं। पिछले कुछ वर्षों में Telangana में BJP जिस तरह से मेहनत कर रही है, उसमें BJP बीआरएस को पीछे छोड़ते हुए प्रदेश के दूसरे नंबर की पार्टी बनने की कोशिश करती दिख रही है। 2019 में सूबे की 17 लोकसभा सीटों में से 4 BJP के खाते में आई थी।
Telangana का गठन तीन मुद्दों पर हुआ था, पानी, पैसा और रोजगार। नीलू, निधुलु और नियामाकालू, इन तीनों मुद्दों पर जन विरोधी सरकार ने Telangana के लोगों के साथ धोखा हुआ है।
प्रधानमंत्री मोदी कुछ इसी अंदाज में मार्च अप्रैल में Telangana की जमीन से अपने विरोधियों पर निशाना साधते दिख सकते हैं। उनके निशाने पर एक ओर सूबे की रेवंत रेड्डी सरकार होगी तो दूसरी ओर बीआरएस सुप्रीमो के चंद्रशेखर राव।
जो कांग्रेस और बीआरएस ने कभी भी पिछड़ा वर्ग को निर्णय लेने का अधिकार नहीं दिया।
BJP के महारथी हिसाब लगा रहे हैं कि Telangana में हवा किसके पक्ष में चल रही है और इसे किस तरह से बदला जा सकता है। नवंबर में हुए Telangana विधानसभा चुनाव के नतीजों से BJP नेताओं के हौसले बुलंद हैं।
Telangana के जो भी असेंबली चुनाव हुए थे उसमें BJP का जो परफॉर्मेंस है वो देखा जाए तो एक अनुमान तो साफ हो गया है कि पहले के मुकाबले इस बार BJP काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दे सकती है, क्योंकि जिस तरह से उसका वोट शेयर बढ़ा है और जिस तरह से उसको एक्सेप्ट किया गया है।
कांग्रेस और BJP के बीच में होता है। जो रीजनल पार्टी है वो थोड़ी अभी, अ, मोराल उनका डाउन है, तो हो सकता है वहां पे भी सीटें निकाले। उनको 8 सीटें आई हैं, अ, असेंबली में और BJP के, अ, वोट परसेंटेज भी बढ़ा है।
Telangana BJP की कमान जी किशन रेड्डी के हाथों में है। सूबे की सभी लोकसभा सीटों के लिए प्रभारियों की नियुक्ति भी हो चुकी है। माना जा रहा है कि अयोध्या में राम मंदिर से जो लहर पैदा हुई है उसका भी BJP को सियासी फायदा Telangana में मिल सकता है, क्योंकि श्री राम के सबसे खास हनुमान का कनेक्शन Telangana से है। इसी तरह BJP रणनीतिकारों की सोच है कि सूबे की सत्ता में लंबे समय तक रहे केसीआर का तिलिस्म अब खत्म हो चुका है। भले ही एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर की वजह से कांग्रेस को Telangana की सत्ता मिल गई हो, लेकिन आम चुनाव में पलड़ा BJP का ही भारी रहने की संभावना है।
खास तौर से राम मंदिर का जो एक फैक्टर है Telangana में काफ़ी हद तक BJP को कुछ फ़ायदा ज़रूर पहुंचा सकता है, फॉर द सिंपल रीज़न कि वहाँ पर जो, अ, हनुमान के भक्त हैं, क्योंकि हनुमान को दक्षिण भारत से माना जाता है और जिस तरह से उनको एक आस्था में जो बढ़ोतरी हुई है और जिस तरह का पोलराइजेशन कुछ हद तक हमने देखा है, और जो केसीआर के खिलाफ नाराज़गी, सबसे बड़ी बात जो थी कि जिस तरह से केसीआर को बूट आउट किया गया, जो एक पॉलिटिकल वैक्यूम बना है, एक तरफ कांग्रेस और दूसरी तरफ BJP, तो यही एक बड़ा फैक्टर नज़र आ रहा है।
BJP महारथियों को Telangana में वोट का गणित अपने पक्ष में दिख रहा है। 2018 में सूबे में हुए विधानसभा चुनावों में BJP को करीब सात फीसदी वोट और एक सीट मिली। वहीं कुछ महीने बाद हुए 2019 लोकसभा चुनाव के दौरान सूबे में BJP को 19.45 फीसदी वोट मिले थे और चार लोकसभा सीटों से BJP उम्मीदवार चुनाव जीतने में कामयाब रहे थे।
2023 नवंबर में हुए Telangana चुनाव में BJP के खाते में वोट करीब 14 फीसदी आया और सीटें बढ़कर आठ हो गईं। ऐसे में BJP ने पहले से अपने तेज तर्रार नेताओं को मिशन पर लगा रखा है। सभी आठों विधायकों को प्रभारी बनाया गया है। टी राजा सिंह जैसे चेहरों को हैदराबाद की ज़िम्मेदारी सौंपी गई है। BJP की रणनीति है कि कम से कम पिछले चुनाव की तुलना में Telangana से डबल कमल खिलाकर लोकसभा भेजा जाए। Telangana की लड़ाई बहुत आसान नहीं होने वाली है, क्योंकि यहाँ कांग्रेस, बीआरएस, BJP और ओवैसी की पार्टी एआईएमआईएम बड़ी दावेदार है। हैदराबाद के मिजाज में सभी पार्टियों को अपने लिए संभावना दिखती रही है। कांग्रेस भी BJP के गेम प्लान को अच्छी तरह समझ रही है। ऐसे में मुख्यमंत्री रेवंत रेड्डी की कोशिश है कि लोकसभा चुनाव में BJP के विजय रथ को Telangana में रोका जाए। इसके लिए संगठन के कील कांटे दुरुस्त करने का काम हो रहा है। वहीं के चंद्रशेखर राव के बीआरएस भी अपनी खोई सियासी ज़मीन वापस हासिल करने के लिए पूरा ज़ोर लगाए हुए हैं। ऐसे में Telangana कांग्रेस के सामने चुनौती एक ओर BJP को रोकने की है, दूसरी ओर केसीआर को। वहीं BJP को लग रहा है कि केसीआर का किला ध्वस्त होने के बाद Telangana में सियासी शून्यता की स्थिति है, जिसे मोदी की गारंटी का इंजन लगाकर BJP भर सकती है। आंध्र प्रदेश लोकसभा में 25 सीटें।
ఒంటరిగా పోటీ చేసే ధైర్యం లేక
पिछले लोकसभा चुनाव में आंध्र की 25 लोकसभा सीटों में से 22 पर वाईएसआर कांग्रेस को कामयाबी मिली थी। वहीं तीन सीटें टीडीपी के खाते में गई थी। इस साल आंध्र में विधानसभा चुनाव भी होने हैं और वाईएसआर कांग्रेस सुप्रीमो और सूबे के मुख्यमंत्री जगन मोहन रेड्डी का कॉन्फिडेंस इतना ऊँचा है कि उन्होंने टारगेट रखा है 175 क्यों नहीं। आंध्र प्रदेश में विधानसभा की सभी के सभी 175 सीटें जीतने का लक्ष्य लेकर जगन मोहन रेड्डी आगे बढ़ रहे हैं। पिछले विधानसभा चुनाव के नतीजों के मुताबिक दक्षिण भारत के इस राज्य में दूसरे नंबर की पार्टी टीडीपी है। उसके बाद पवन कल्याण की जनसेना पार्टी है। तीसरे नंबर पर कांग्रेस और चौथे नंबर पर BJP रही। अभी सूबे में गठबंधन को लेकर भी तस्वीर बहुत हद तक साफ़ नहीं है।
आंध्र प्रदेश में शायद कुछ और मेहनत BJP को करनी पड़ेगी, क्योंकि वहाँ पर जिस तरह से वाई एस जगन रेड्डी जो वाईएसआरसीपी के मुख्यमंत्री हैं, उनकी बहन ने जिस तरह से कांग्रेस में शामिल हुई है और तीन सांसद और विधायक जिन्होंने खुलकर अब शर्मिला का समर्थन दिया है, तो इसमें कुछ हद तक एडवांटेज जो है वह कांग्रेस को मिल सकता है।
ఇచ్చాపురం దాకా.
ऐसे में बिना जगन मोहन रेड्डी या फिर चंद्रबाबू नायडू की पार्टी के साथ हाथ मिलाए आंध्र में किसी भी राष्ट्रीय दल की 2024 की राह फ़िलहाल आसान नहीं दिख रही है।
अभी BJP के पास सबसे बड़ी गारंटी मोदी है, सबसे बड़ा ब्रांड मोदी है, सबसे बड़ा चेहरा मोदी है। एक तरह से BJP की धुरी है मोदी। BJP के नेता अक्सर विपक्षी दलों से सवाल पूछते रहते हैं, मोदी नहीं तो कौन? यही सवाल BJP के भीतर भी है कि मोदी के अलावा कौन। फिलहाल तो BJP रणनीतिकार दक्षिण भारत के राज्यों में एक एक वोट का हिसाब लगा रहे हैं। उत्तर दक्षिण की सामाजिक व्यवस्था, खान पान, परंपरा, बोली और राजनीति में जमीन आसमान का अंतर है। BJP दक्षिण भारत के राज्यों में कमल खिलाने के प्लान पर लगातार काम कर रही है, लेकिन उत्तर भारत जैसी मौजूदगी के लिए अभी बहुत पसीना बहाना पड़ेगा। आंध्र में BJP की मौजूदगी अभी बहुत कम है। पिछले कुछ वर्षों में सूबे की सियासत में जगन मोहन रेड्डी का कद बहुत बढ़ा है, जिसकी वजह से आंध्र प्रदेश में सियासी जमीन बचाने के लिए टीडीपी और कांग्रेस को बहुत पसीना बहाना पड़ रहा है। मतलब BJP के लिए आंध्र की राह में अभी बहुत कांटे दिख रहे हैं। इसी तरह Tamil Nadu के सियासी घमासान के बीच से BJP अपने लिए संभावनाओं की के खिड़की दरवाजे खुलते हुए देख रही है। Tamil Nadu की राजनीति में द्रविड़ एंगल सबसे ऊपर रहता है। वहां की राजनीति पर C N Annadurai, M G Ramachandran, M Karunanidhi और जे जयललिता का प्रभाव रहा है। जयललिता के निधन के बाद उनकी पार्टी एआईएडीएमके कई गुटों में बंट चुकी है। ऐसे में BJP एआईएडीएमके के नाराज चल रहे नेताओं को अपने साथ जोड़ते हुए एक गठबंधन बनाने की कोशिश कर रही है। वहीं BJP को रोकने के लिए स्टालिन पूरी मजबूती के साथ डटे हुए हैं।
काशी और Tamil Nadu के रिश्ते भावनात्मक भी है और रचनात्मक भी है। काशी तमिल संगमम ऐसा ही अविरल प्रवाह है जो एक भारत श्रेष्ठ भारत इस भावना को लगातार मजबूत कर रहा है।
Narendra modi दक्षिण से रिश्तों की डोर मजबूत करने की लगातार कोशिश करते रहे हैं। वो भी अच्छी तरह जानते हैं कि काशी तमिल भले ही भावनात्मक और आध्यात्मिक रूप से जुड़े रहें, लेकिन BJP उत्तर भारत के राज्यों जैसी पकड़ Tamil Nadu में नहीं बना पाई। कई दशकों से वहां की राजनीति डीएमके और एआईएडीएमके की परिक्रमा करती रही। राष्ट्रीय पार्टियां भी इन्हीं दलों के साथ गठबंधन कर ताकत लेती रहीं, लेकिन राष्ट्रीय दलों को वहां बड़ी सियासी जमीन बनाने में कामयाबी नहीं मिल पाई।
Tamil Nadu एक ऐसा राज्य है जहाँ पे कि द्रविडियन राजनीति बहुत सक्रिय है और हमने देखा है कि पिछले कई दशकों से लगातार एडीएमके और डीएमके के बीच में ही सरकारें बदलती रही हैं और जयललिता के निधन के बाद जिस तरह से एआईडीएमके विभाजित हो चुकी है, उसके कई वरिष्ठ नेता जो हैं वह अलग हो गए हैं और वे BJP के साथ जाने के इच्छुक हैं। तो ऐसे में एक एनडीए अलायंस बनाने की कोशिश BJP ज़रूर कर रही है।
फिलहाल Tamil Nadu की सत्ता में डीएमके मजबूती से डटी हुई है, लेकिन सात साल पहले एआईएडीएमके की जे जयललिता की मौत के बाद उनकी पार्टी में कई गुट बन गए। उनकी पार्टी में नाराज चल रहे कुछ नेताओं के साथ BJP ने कनेक्शन जोड़ने की कोशिश की। एआईएडीएमके और BJP के बीच गठबंधन हुआ और टूटा भी। एआईएडीएमके की ओर से वजह बताई गई BJP का तौर तरीका। अब BJP बड़ी चतुराई के साथ Tamil Nadu में एक ओर अपना जनाधार बढ़ाने की कोशिश कर रही है, तो दूसरी ओर एआईएडीएमके में नाराज चल रहे नेताओं से कनेक्शन जोड़ने की कोशिश चल रही है।
BJP के लिए एक गेटवे बन गया है, जिस तरह से ओ पनीरसेल्वम जैसे वरिष्ठ नेता जो एआईडीएमके से अलग हो गए हैं, या पाटाली मक्कल कच्ची अनबू रामदास की जो पार्टी थी और एमडीएमके जो कि और एक पार्टी रीजनल पार्टी है, तो ये सब पार्टीज जिस तरह से BJP के साथ मिलकर एक छोटा सा राज्य का एनडीए अलायंस बनाने की कोशिश कर रहे हैं, तो इस बार उम्मीद की जा रही है कि 2024 में 1999 के बाद फिर एक सांसद शायद हम Tamil Nadu से देख सकते हैं।
Tamil Nadu BJP के अध्यक्ष अन्नामलाई यात्रा के जरिए सूबे में कमल खिलाने की कोशिश कर रहे हैं। तमिल राजनीति पर शुरू से फिल्मी सितारों का प्रभाव रहा है। नई एंट्री तमिल फिल्मों के जाने माने एक्टर विजय की है। तमिझागा वेत्री कषगम यानी टीवी के नाम से राजनीतिक दल का ऐलान किया है। पहले ही कमल हासन और रजनीकांत जैसे सितारों ने राजनीति में एंट्री ली, लेकिन एमजी रामचंद्रन और जयललिता जैसी कामयाबी किसी को नहीं मिली। तमिल राजनीति की नब्ज टटोलने वाले पॉलिटिकल पंडितों का आकलन है कि अब की बार लोकसभा चुनाव में BJP को कई तरह से फायदा हो सकता है। ऐसे में Tamil Nadu में वोट शेयर बढ़ने के साथ कुछ सीटों पर कमल खिलने की भविष्यवाणी की जा रही है। हाल ही में केरल में BJP को सूबे में सात बार के विधायक रहे पीसी जॉर्ज के रूप में नया साथी मिला है। पीसी जॉर्ज की पार्टी केरल जनपक्षम सेकुलर का BJP में विलय हो गया। सूबे के सामाजिक समीकरणों को साधने के लिए BJP पहले से स्नेह यात्रा के जरिए ईसाई वोटर्स को अपने साथ जोड़ने की कोशिश कर रही है। प्रधानमंत्री मोदी भी केरल की जमीन से लोगों को डबल इंजन सरकार का फायदा गिना चुके हैं।
केरलाथिले एंडे अम्मा मारे, सहोदरी मारे, आजकल देश में मोदी की गारंटी की चर्चा है, लेकिन मैं मानता हूं देश की नारी शक्ति विकसित भारत के संकल्प की सिद्धि की सबसे बड़ी गारंटी है।
दरअसल केरल में हिंदू वोटरों की संख्या चौवन दशमलव सात तीन फीसदी, मुस्लिमों की संख्या छब्बीस दशमलव पांच छह फीसदी और ईसाई वोटरों की संख्या अठारह दशमलव तीन आठ फीसदी है। केरल के क्रिश्चियन समुदाय को परंपरागत तौर पर कांग्रेस की अगुवाई वाले यूनाइटेड डेमोक्रेटिक फ्रंट के करीब माना जाता है। वहीं आईयूएमएल के प्रभाव की वजह से सूबे के ईसाइयों का झुकाव BJP की ओर महसूस किया जा रहा है। चर्च प्रमुखों का भी BJP से मेलजोल बढ़ा है। ऐसे में माना जा रहा है कि केरल के मौजूदा सियासी समीकरण में BJP को फायदा हो सकता है, लेकिन सीटों में कितना बदलेगा इसका हिसाब BJP रणनीतिकार भी लगा रहे हैं।
केरल की जमीन पर आरएसएस के स्वयंसेवक लंबे समय से काम कर रहे हैं। माना जा रहा है कि केरल के प्रभावशाली नायर समाज का झुकाव भी BJP की ओर है। समय-समय पर वहां की सीपीएम सरकार को लेकर लोगों की नाराजगी भी सामने आती रहती है। ऐसे में दो या तीन लोकसभा सीटों पर BJP उम्मीदवार कड़ी टक्कर देते दिख सकते हैं। केरल में BJP का वोट शेयर बढ़ने की भविष्यवाणी तो की जा रही है, लेकिन सीटों में तब्दील होने के चांस कम है। BJP दक्षिण से अपना कनेक्शन जोड़ने के लिए पूरी शिद्दत से जुटी हुई है। दक्षिण भारत के छह राज्यों की लोकसभा सीटों को जोड़ा जाए तो 130 का आंकड़ा बैठता है, जबकि सिर्फ उत्तर प्रदेश, बिहार और झारखंड की लोकसभा सीटों को ही जोड़ा जाए तो 136 होता है। 2024 के बाद जब 2029 में लोकसभा चुनाव होगा तो उत्तर भारत के राज्यों की तुलना में दक्षिण भारत के राज्यों की सीटें कम होने का अनुमान है।
संसद की नई बिल्डिंग में लोकसभा में 888 और राज्यसभा में तीन सौ चौरासी सीटें। 2026 में परिसीमन होना है, जिसमें लोकसभा में सीटें बढ़नी तय हैं। यानी 2029 में किसी राज्य का पलड़ा भारी तो किसी का हल्का होगा। अभी लोकसभा में जितनी सीटें हैं वो 1976 के परिसीमन के दौरान तय हुई थी, जिसका आधार 1971 की जनगणना थी। तब से अब तक देश की आबादी ढाई गुना से ज्यादा बढ़ चुकी है, लेकिन लोकसभा में सीटें नहीं बढ़ी। एक अनुमान के मुताबिक अगर परिसीमन आयोग लोकसभा में 78 सीटें बढ़ाता है तो आबादी के आधार पर यूपी की 80 सीटों में 14 सीटें जुड़ सकती, बिहार की 40 सीटें बढ़कर इक्यावन हो सकती, राजस्थान में सात सीटें और मध्य प्रदेश में पाँच सीटें बढ़ने का अनुमान है। हरियाणा और महाराष्ट्र में दो दो सीट जुड़ने की भविष्यवाणी की जा रही है, तो झारखंड और छत्तीसगढ़ में एक एक सीट बढ़ने का हिसाब लगाया जा रहा है। वहीं Tamil Nadu को नौ, केरल को छह, गुजरात को छह सीटों के नुकसान की आशंका जताई जा रही है। आंध्र प्रदेश, Telangana, उड़ीसा का पलड़ा हल्का होने की भविष्यवाणी की जा रही है। लोकसभा में कितनी सीटें बढ़ेंगी तो किन राज्यों को फायदा और किन राज्यों को नुकसान होगा, इसे कई राजनीतिक पंडित अपने अपने चश्मे से देखने और समझने की कोशिश कर रहे हैं।
राजनीति चलती है परसेप्शन और नैरेटिव से। BJP रणनीतिकारों को अच्छी तरह पता है कि लोगों के दिल में जगह बनाने के लिए संवाद और मिलने जुलने का सिलसिला लगातार बनाए रखना पड़ता है। काशी तमिल संगमम के जरिए pm modi उत्तर और दक्षिण के बीच कनेक्शन जोड़ने की कोशिश करते दिखते हैं। वहीं विपक्ष को लगता है कि दक्षिण भारत में मोदी के विजय रथ को रोका जा सकता है, लेकिन भारतीय लोकतंत्र में कई ऐसे मौके आए हैं जब लोगों ने अपने वोट की चोट से सत्ताधारी पार्टियों को चौंकाया है। चाहे इमरजेंसी के बाद इंदिरा गांधी को सत्ता से बेदखल करना हो, चाहे उन्नीस सौ चौरासी के बाद प्रचंड बहुमत के बाद उन्नीस सौ उन्नासी में कांग्रेस की हार हो, चाहे शाइनिंग इंडिया और फील गुड फैक्टर के बाद भी वाजपेयी सरकार की सत्ता में वापसी का न होना हो। ऐसे में 2024 को लेकर लोगों के दिमाग में क्या चल रहा है, सरकार और विपक्ष की भूमिका को लोग किस तरह से देख रहे हैं, किस तरह की सरकार में अपना भविष्य चमकदार देख रहे हैं, उत्तर दक्षिण के मिजाज से इतर लोगों का आइडिया ऑफ इंडिया क्या है, ऐसे ही सवालों के बीच से गुजरते हुए 2024 में उत्तर दक्षिण का फैसला निर्भर करेगा। आज बस इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी किसी ऐसे मुद्दे के साथ जिसे जानना और समझना हम सबके लिए जरूरी होगा। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। निष्पक्ष खबरों के लिए आप देखते रहिए News24। नमस्कार।